अ, हमारे साथ जुड़े हैं Phyang Councillor Tundup Nurboo Cheeta और बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले चैनल के साथ जुड़ने के लिए। आपके ऊपर एक आरोप है, अ, जिस तरह से आपने एज के साथ खिलवाड़ किया है इलेक्शन के टाइम पे, जो बीजेपी का कहना है, तो उस पे क्या कहेंगे आप?
Uh, July Achale, and thank you for having me here. BJP ने जो एलिगेशन लगा, uh, अच्छा लगा उनका चाय पे चर्चा अब ख़त्म हो गया, अब वो चीता पे चर्चा कर रहे हैं।
जी। हम्म।
एक्चुअली जो एलिगेशन लगा था, ये इससे एक साल पहले मैंने आपके चैनल पे एक इंटरव्यू दिया था कि हमें ये पर्सनली बहुत टारगेट कर रहे हैं। पहले ऑफ़र दिया ईसी बन जाओ, फिर बहुत सारे काउंसलर को लैंड का ऑफ़र दिया।
हम्म।
तो वो ये चाहते हैं कि काउंसलर्स जो है उनके पार्टी ज्वाइन करें।
हम्म। जी।
तो इससे पहले हमने सिक्स शेड्यूल की मुहिम को चलाया था, एक ऑनलाइन कंटेस्ट किया था, बहुत फेमस हुआ था, उससे बहुत सारे यूथ जुड़े उस मुद्दे से।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ।
तो उन्होंने हम पे केस उस इससे पहले भी दिया, उसके बाद फिर केस, और ये शायद मेरे हिसाब से तीसरा चौथा केस उन्होंने लगाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो चाहते ये हैं कि अब देखिए, एक काउंसलर के पीछे, मैं काउंसलर और पहली बार इलेक्ट होके आया हूँ और एज में बहुत छोटा हूँ उन लोगों से।
हम्म।
मेरे पीछे एमपी, सीईसी, उनके स्टेट के प्रेसिडेंट, जनरल सेक्रेटरी, स्टेट के वुमेन प्रेसिडेंट, फॉर्मर डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, ये सारे अभी से पीछे पड़ने लग गए। वजह क्या है? ये सिर्फ मुझे हराना चाहते हैं, ये मेरे काम को रोकना चाहते हैं।
हम्म।
It's not only like कि ये उनका पहला एक टेक्निक है, बहुत सारे टेक्निक इनके फेल हो चुके थे।
hmm.
<clears throat> जब इन्होंने लोगों के सामने मुझे बदनाम करने की कोशिश की, वो नहीं हो पाया।
जी।
एंड then फिर वो मोनेस्ट्री में गए, वो फ्यांग मोनेस्ट्री में गए, मोनेस्ट्री के मंक्स को भड़काया मेरे खिलाफ।
हम्म।
फिर स्पितुक मोनेस्ट्री गए, स्पितुक मोनेस्ट्री को ये कहा कि फ्यांग के मोनेस्ट्री के मंक जो है वो चीता के पास जुलूस ले जा रहे हैं, आपको भी ले जाना है। और रिसेंटली उन्होंने ठिकसे मोनेस्ट्री में भी ऐसा कुछ कहा कि मैंने कुछ व्हाट्सएप पे ऐसे कुछ नोट्स देखे, तो उनका हर पैंतरा फेल हो चुका है आ, मुझे बदनाम करने के लिए।
हम्म।
You know, initially ये कह रहे थे ये बच्चा है क्या उखाड़ लेगा, और जब उखाड़ा तो बोलते हैं ये इसका कैरेक्टर ठीक नहीं है, ये you know बहुत चीज़ सारे पैंतरे अपना रहे हैं बदनाम करने के लिए, और फिर लड़ रहे हैं। और जब कुछ नहीं हुआ, लोगों का इतना सपोर्ट आया, मुझे लगता है मैं जीत गया हूँ।
जी।
एंड उस केस का ए, कोई वैल्यू नहीं है मेरे उस पर।
हम्म।
लेकिन उनके एलिगेशन पे पुलिस ने केस बनाया, ये थोड़ा एक अचंभे वाली बात मुझे लगी, काफ़ी हैरान हूँ।
हम्म।
ऐसे मैं पुलिस से इतना वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। जी, Thank
जी। अ, तो डीसी जो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है वो इलेक्शन का सब कुछ अ, देखते हैं, पेपर्स जब आप लेके जाते हैं तो अ, उनका भी बहुत बड़ा रोल रहता है, किस तरह से स्क्रूटनी करे, किस तरह से उसको देख रेख में उनके सब कुछ होता है। तो अ, क्या हम माने कि जब ये सब आप जिस आरोप से आप अभी लगा रहे हैं कि आपने डेट ऑफ बर्थ में छेड़छाड़ की है, तो क्या उस टाइम उन्होंने वो किस तरह वेरीफाई करते हैं आपका सारा पेपर्स?
यू। देखिए अचले कि पॉलिटिक्स एक ऐसा प्रोफेशन है जहां आप जब इलेक्शन में कंटेस्ट करते हो आपका कोई क्वालिफिकेशन की ज़रूरत नहीं होता है, आपका किसी सर्टिफिकेट की भी ज़रूरत नहीं होता है। इलेक्टोरल रोल्स में आपको अगर एलिजिबल हो, that's it, RO फिर आपको एलिजिबल करते हैं, आगे के लिए सर्टिफिकेट देते हैं एंड ऑल that, वो हो जाता है। लेकिन देश भर में आज देखिए बीजेपी हर एजेंसीज को गलत तरीके से इस्तेमाल करते हैं। इलेक्शन में अगर मैंने कोई फॉर्जरी की हो तब भी इलेक्शन, जैसे मैंने नॉमिनेशन भरा, उसके बाद बीजेपी के पार्टी के पास खुद गया स्क्रूटिनी करने के लिए, उनसे पूछा क्या ठीक है कि नहीं है, तब के बीजेपी की टीम ने कहा ठीक है, ओके, इलेक्शन हो गया, मैं जीत गया। जीतने के बाद भी एक महीने का एक, क्या बोलते हैं, एक स्कोप होता है, कुछ ऑब्जेक्शन हो तो फाइल कीजिए। उस एक महीने के बाद कुछ भी आप ऑब्जेक्शन फाइल करो, वो नल एंड वॉइड है, उसका कोई महत्व होता भी नहीं है। लेकिन फिर भी बीजेपी ने ये केस बनाया, पुलिस ने उस केस को वैलिड किया। मैं ये कह रहा हूँ कि एजेंसीज जो है, आज गवर्नमेंट जो इलेक्टेड बॉडीज है, वो इन चीज़ों का बहुत सारा मिसयूज़ कर रहे हैं। और ये मिसयूज़ करने का नेचर लद्दाख में आया, जो जनता के लिए बहुत खतरनाक है। अभी आप सोचिए, मैं एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हूँ, मुझे वो इतना धमका रहे हैं, केस बना रहे हैं, तो आम पब्लिक में वो कितना डर फैला रहे होंगे। लेकिन बीजेपी को तो मैं वही कहना चाह रहा हूँ, अगर वो कहते हैं कि मैंने फॉर्जरी किया है, हाँ तो किया है, जो उखाड़ना है उखाड़ो। मुझे नहीं लगता है बीजेपी मेरा बाल भी एक बांका कर पाएगा। You know, उन्होंने दिल्ली से वकील लाया, सुनने में आया एमएचए से कोई प्रेशर ला रहे हैं। इतना मेहनत करने के बाद at the end of the day वो कहाँ पहुँचे? मैं बाहर हूँ एक महीने से, ना कोई अरेस्ट हुआ, you know, मैं काम कर रहा हूँ, लोगों के साथ जुड़ रहा हूँ। फॉर मी मेरा पब्लिक इंपॉर्टेंट है, ना उससे ऊपर कुछ नहीं, ना उनसे नीचे कुछ नहीं है। जी।
तो पुलिस तक जो है ये बात पहुंच गई, आपके ऊपर आरोप भी है और केस भी उन्होंने इस पे लगाया है, तो क्या अभी भी कुछ पुलिस की ओर से आपको कुछ पूछताछ हुई है आपकी, या बिल्कुल केस जो है वो ख़त्म हो गई है इस टाइम?
ख़त्म तो नहीं हुआ है। केस के बारे में मैं पूरा अगर बोल दूँ तो शायद केस का मज़ा ख़त्म हो जाएगा। जिन पांच लोगों ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है, उनको अंदाज़ा नहीं है कि उनके साथ क्या होने वाला है, you know. Police ने जैसे ये केस लगाया था तो मैंने एक एंटिसिपेटरी बेल लाया, बेल पहले ही अटेम्प्ट पे अप्रूव हो चुका था। एंड जब आया तो पुलिस ने फिर इंक्वायरी की एंड ऑल that, फिर उन्होंने मेरे बेल को ऑब्जेक्शन किया। एंड ऑब्जेक्शन करने के बाद हमने हाई कोर्ट से चालान पे ही स्टे लाया हुआ है। सो अभी पुलिस जो भी इन्वेस्टिगेट करे, जब तक हाई कोर्ट का ऑर्डर नहीं आएगा तब तक पुलिस इस केस को कोर्ट में नहीं ले जा सकते हैं। एंड पहले जो ऑर्डर में मैंने तीन रिस्पोंडेंट के उस पर हमने नोटिस जारी करवाया है, you know, उसमें से एक जो केके है, बीजेपी के शायद जनरल सेक्रेटरी जो भी है, उनको हाई कोर्ट बुलाया गया है, अब वो सफाई देते रहेंगे। और इसके बाद बहुत सारे ऐसे लीगल स्टेप्स हैं जिन जिनकी वजह से बीजेपी को जो पांच लोग हैं, मुझे लगता है बहुत प्रॉब्लम में फंसने वाले हैं।
जी। जी। आ, तो बहुत बहुत शुक्रिया चैनल के साथ जुड़ने के लिए। तो ये रहे ये थे हमारे साथ Tundup Nurboo Cheeta जी जो बीजेपी की ओर से एलिगेशन ये लगाया गया था कि उन्होंने अपने डेट ऑफ बर्थ के साथ छेड़ छेड़खानी की है इलेक्शन में लड़ने के लिए। तो अभी आपने सुना है इन्होंने क्या कहा है उस केस पे। आगे देखने वाली ये बात रहेगी कि क्या Tundup Nurboo Cheeta जी इस केस में फंसते हैं या जो है उनको बेल मिलता है या जो है ये केस जो है वही रफा दफा हो जाते हैं। तो उसी के साथ स्तनजिन दोरजे और रिगजिन वैंगमो JK 24×7 के लिए लेह लद्दाख से।